इसके पहले के वीडियो में मैंने कुछ शब्द आपको जोड़ना और कुछ शब्दों में स्वरों का प्रयोग भी बताया था, उसका आपने अभ्यास किया होगा और आपके हाथों में कुछ कुछ आउटलाइन शब्दों के रूप में प्रैक्टिस में आ गई होंगी। उसी के क्रम में आगे भी मैं कुछ शब्द और अभ्यास कराऊंगा। आगे एक दो वीडियो और आएंगे class शब्दों का अभ्यास करने के लिए। इन सभी एक्सरसाइज का अभ्यास कराने का मतलब सिर्फ इतना है कि आपके हाथों से प्रत्येक रेखा अक्षर स्पष्ट सही तरीके से बनने लगे। अगर आउटलाइन रेखा अक्षर में स्पष्टता नहीं होगी तो आप लिख कर पढ़ नहीं पाएंगे और ये आदत अभी से अस्पष्ट बनने की पड़ गई तो आगे जब आप dictation लिखेंगे तो बहुत सारी गलतियां होंगी और गलतियां एक लिमिट के बाद इनवैलिड हो जाता है आपका, समझ लीजिए। मतलब कि अगर आप पाँच परसेंट गलतियां माफ़ हैं, एक गलती भी उससे ऊपर हुई आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। इसलिए बहुत ध्यान से जितना मैं बोलूं अभ्यास करने में कमी मत करना, कोताही मत करना, लापरवाही मत करना, आलस्य मत करना। नियमित अभ्यास करना बिना किसी अंतराल के, रेगुलर। एक आध दिन तबीयत खराब हो जाती है, चल जाएगा, घूमने चले गए, एंजॉय करने लगे, किसी गेम में इन्वॉल्व हो गए, ठीक है, सीजन पे गेम चलते रहते हैं, है ना, खेल रहे और वो नहीं बात कर रहा हूँ, देखने में इन्वॉल्व हो गए या लाइफ का आनंद लेने में इन्वॉल्व हो गए, फिर stenography कर रहे हो, तो नहीं समझ में आएगी भैया। आपको मन से तैयार होना होना पड़ेगा stenographer बनने के लिए सबसे पहले, बाद में स्टेनो कीजिए, पहले मन से तैयार कीजिए। अगर आपकी अंदर से इच्छा शक्ति नहीं है प्रैक्टिस करने की तो फिर आपके पल्ले नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें नियमित बिना किसी अंतराल के एक निश्चित समय पर अगर आप अभ्यास करते हो उसका रिजल्ट अलग ही दिखेगा। औरों को चार साल, पाँच साल, तीन साल लग जाएंगे एग्ज़ाम क्वालिफाई करने में, लेकिन जो डिसिप्लिन के साथ बिना किसी गैपिंग के stenography प्रैक्टिस करेगा वो छः से आठ महीने के अंदर अंदर टेस्ट पास करने की क्षमता हासिल कर लेगा। ठीक है, नहीं तो आपको लोग ऐसे भी मिल जाएंगे जो चार चार साल से लिख रहे होंगे लेकिन अस्सी के एग्जाम नहीं निकाल पाते हैं। हैं, आपको मिलेंगे, सबकी बात नहीं कर रहा हूँ। ये ये लक्षण अपने आप आते हैं, कोई हमारे कहने से नहीं आएंगे, ना हमारे कहने से आपके अंदर गलत लक्षण आ जाएंगे। ठीक है, इसलिए बोल रहा हूँ। अब आप class देखिए, समझिए।
सबसे पहले मैं स्टेनो लिख के सबकी इनकी आउटलाइन बताऊंगा। आउटलाइन वीडियो समझने के बाद आप दो तीन बार देख लीजिएगा। इसके बाद कॉपी में इनको नोट करना है। एक कॉपी में पांच शब्द से अधिक नोट मत करना, ठीक है। फिर उनकी आउटलाइन खुद से बनाना, फिर चेक करके इसके बाद उनका अभ्यास कर लेना। इसके बाद इसी वीडियो में dictation दूंगा। dictation को आप दस बार कम से कम प्रैक्टिस करोगे। प्रत्येक बार पूरी dictation लिखने के बाद पढ़ोगे। जहाँ जहाँ आपको रुकना पड़े, अपनी लिखी हुई आउटलाइन ना पढ़ पाओ, उनका विशेष ध्यान रखना है उस पर कि क्या गलत किया है मैंने, उसको गलती को दूर करने के बाद फिर से अभ्यास करना है, ठीक है। ये प्रक्रिया आपकी हर एक्सरसाइज में चलेगी। चलिए देखिए, लाइन के ऊपर का बनेगा, क्यों? क्योंकि का व्यंजन आड़ा व्यंजन है और दूसरा व्यंजन क्योंकि ऊपर से नीचे बनने वाला आ रहा है, इसलिए दा गाढ़ा बनता है। यज्ञ तो या बनेगा, गा बनेगा, फिर बैक जाके या जोड़ोगे, यज्ञ। दा बनाया, माँ बनाया, दम, ला और ये ता, ला बनाया और ये ठा बनाया, रा बनाया और खा बनाया, डैश निकलता है, रा बनाया और था बनाया, रथ, ठीक है। झा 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 झंडा, झ और ये टा झट, छ छ छाता, छ और ये ला छल, ये फा फा फल, फा ट, बा गाढ़ा बनेगा, ला लड्डू, ता बनेगा और ये ला बनेगा, रा बनेगा और ये चा बनेगा ऊपर से, बहुत ध्यान से समझिएगा। फिर रा बनेगा और ऐसे वा बनेगा, फिर टा बनेगा, फिर ऐसे वा बनेगा, ठीक है। रा बनाएंगे ऐसे, पा बनाएंगे, फिर ये टा बनाएंगे, ठीक है। ये था बनाएंगे और ये माँ को कट लगाएंगे, ना हो जाएगा। माँ बनाएंगे, गा गाढ़ा बनेगा, ठीक है। रा बनेगा ऐसे, फिर हा बनेगा, फिर ये ना बनेगा। झा से झंडा बनेगा, गा से गमला बनेगा, फिर अड़ा बनेगा, का बनेगा, रा बनेगा, ना बनेगा, ये ना ही होता है। चा बनेगा, माँ बनेगा, का बनेगा, चमक, ठीक है। धा बनेगा, वा बनेगा और ये ना बनेगा, ना मा क, मा ना न, इसको ध्यान से फिर से बैक करके समझ लो। मा ट र, ठीक है। आप इनमें दोनों में से कोई एक बना सकते हो, चाहे ये बनाओ चाहे ये, दोनों सही है, कोई एक अभ्यास करना होता है, ठीक है। जिन रेखाक्षरों में दो दो रेखाक्षर बताए जा रहे हैं उनमें से एक करना है। भा बनेगा, फिर वा बनेगा, फिर ये ना बनेगा, पा हा न, ऐसे बा टा न, ना को कट लगा के माँ, माँ को कट लगा के ना, ख त म, ला बनाओ, फिर हा ऐसे बनेगा, इसी में को लंबा कर देंगे, रा लग जाएगा। प र त, फा से फल, का फक, क ल स, सा ऐसे बनेगा, फिर रा बनेगा, ना बनेगा। सा के बाद जब रा आता है तो ये वाला सा बनाना, ये बनाने में थोड़ा सरल रहता है, ठीक है। हा बनेगा ऐसे ऐसे, फिर ला बनेगा, फिर चा बनेगा, फिर ला बनेगा, हल चल, ठीक है।
टा बनाया, माँ बनाया, फिर टा बनाया, टम टम, माँ बनाया, फिर ला बनाया, फिर डा बनाया, फिर माँ बनाया। ये डा गाढ़ा बनता है। भा से भालू गाढ़ा बनता है। ना क, ना को कट लगाओगे तब माँ, माँ को कट लगाओगे तब ना पड़ेगा। गा बनाया, जा बनाया, ला गजल, वा और ये टा, दा गाढ़ा बनेगा, ल दल, लट, ला और ये टा, ला बनेगा, अड़ा बनेगा, रा को कट लगा के अड़ा, पा बनेगा दा पद, दा और ये मा दम, जा और ये ला जल, चा हा को कट लगाएंगे चढ़, चा और ये टा, ठीक है, चट। ये हा बनाया, दा बनाया हद, धा बनाया, ऐसे रा को कट अड़ा धड़, फा बनाया, माँ में कट ना फन, ता प, टा प, टा क, ना ऐसे बनाओ, गा बनाओ नग, धा बनाओ, माँ बनाओ धम, माँ बनाओ ऊपर से नीचे की दिशा में दा मद, भा बनाया, रा बनाया, र ग अड़, खा बनाया, फिर अड़ा खड़, जा बनाया, माँ में कट लगा के ना पड़ेंगे जनक, का बनाया, माँ बनाया, फिर रा बनाया कमर, हा व न, ये हवन, न म फिर न नमन, भा बनाया, जा न भजन, माँ को कट लगा के न, ठीक है। क फ न फा, ल च क, बहुत ध्यान से बनाना, अच्छे से समझ लेना। ल च क, क ट क, द गाढ़ा बनेगा दबक, ल प क, म न क, प ल ट, ठीक है। बा बनेगा गाढ़ा, दा क बतख, म ल फिर ना को कट लगा के ला नीचे को आएगा। फिर से देखो इसको, म ल म ल, ये कट लगेगा है ना, अगर कट नहीं लगाओगे तो फिर ना पड़ा जाएगा। च क म क, सब हल्के बनेंगे। बा गाढ़ा बनेगा, र त न, माँ को कट लगाएंगे तो ना हो जाएगा। भ न क, माँ में कट लगाएंगे तो ना हो जाएगा। स ल ग म, थ र म स, ना में कट लगा के माँ पढ़ेंगे। प ज ल, प ल ट न, माँ को कट लगाएंगे तो ना पढ़ा जाएगा, ठीक है।
धा बनेगा, अड़ा बनेगा, का बनेगा, ना, धड़कन। जा गाढ़ा बनेगा, माँ बनेगा, घा गाढ़ा बनेगा, फिर टा बनेगा, भगत। स न क, फ क त, सा बना, माँ बना, फिर पीछे जाके ऐसे या जोड़ेंगे। फिर से देखो सा माँ, ऐसे ही में बैक जाके ऐसे या जोड़ेंगे। समय। ट म ट म, च म म च, चम्मच। थ र थ र, थर थर। ठीक है, ये हो गया। क र व ट, का है ये हल्का करवट। दा बनेगा, रा बनेगा, पा बनेगा, फिर माँ में कट लगाएंगे, ना दर्पण। तो यहाँ तक आपकी ये कंप्लीट आउटलाइन मैंने आपको बता दी है। इस वीडियो को दो से तीन बार देखिए पहले, इसके बाद आपको इन आउटलाइन का dictation से जैसे कॉपी में बताया था उनका पहले कॉपी में भर लीजिएगा। एक पेज में पांच शब्द हिंदी लिख के दोबारा हिंदी नहीं नोट करना है, केवल उनके आउटलाइन का अभ्यास करना है। फिर इसके बाद जो मैं dictation देने जा रहा हूँ, इस dictation से दस बार आपको प्रैक्टिस करनी है। एक बार प्रैक्टिस करने के बाद पढ़ना है, जहाँ जहाँ आपको रुकना पड़े, अपनी आउटलाइन ना पहचान पाओ उस पर फिर से प्रैक्टिस करो, फिर से वापस dictation लिखना है, फिर पढ़ना है। ये प्रक्रिया दस बार, मिनिमम दस बार, ठीक है, इतना तो करना ही है। और प्रैक्टिस से बचना नहीं है, आलस नहीं करना है, ठीक है। चलिए अब आप dictation से अभ्यास कीजिए।